सो, दोस्तों आज हम लोग इस वीडियो के अंदर बात करेंगे बायजूस पुडुचेरी टी ट्वेंटी सीरीज के जो मैच नंबर नाइन खेला जाएगा बुल्स 11 वर्सेस टाइगर्स 11 के दरमियान में। और दोस्तों इस वीडियो के अंदर इस मैच का पूरी डिटेल से हम लोग बात करने वाले हैं। बुल्स 11 के टीम ने अभी तक इस सीरीज के दो मैचेस खेले हैं और वहीं टाइगर्स के टीम ने दोस्तों अभी तक इस सीरीज के तीन मैचेस खेल चुके हैं। बुल्स के टीम ने अगर आप देखोगे अभी तक तो दोस्तों पहले मैच में बुल्स के टीम ने लॉस किए हैं, लेकिन दूसरे मैच की बात करेंगे दोस्तों तो यहाँ पे विन करते हुए दिखे हैं और टाइगर्स के टीम ने पहले मैच में यहाँ पे विन किए हैं और बाकी के दोनों मैचेस में देखोगे तो लॉस करते हुए दिखे हैं। ओवरऑल अगर आप देखोगे दोस्तों तो दोनों ही टीम एक एक मैच विन करते हुए आए हैं और यहाँ पे अगर आप देखोगे दोस्तों तो बुल्स की टीम काफी स्ट्रांग टीम है और काफी बढ़िया खेल सकता है, लेकिन अभी तक देखोगे दोस्तों तो एक ही मैचेस विन किए हैं। हालांकि टाइगर्स की टीम ने एक मैचेस विन किए हैं, लेकिन अगर यहां पे आप देखोगे फ्रेंड्स तो बुल्स की टीम आपको अधिक मजबूती दिखाते हुए नजर आ सकते हैं इस मैच में। फ्रेंड्स इस सीरीज के खेले गए मैचेस में कौन से खिलाड़ी ने अभी तक ओपन करते हुए दिखा है, कौन से खिलाड़ी आपको फर्स्ट राउंड पे खेलते हुए नजर आएंगे। दोस्तों इस टीम के जितने भी खिलाड़ी है सारे खिलाड़ी का बैटिंग ऑर्डर मैं आपको इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूं। कौन से खिलाड़ी आपको कंप्लीट दो ओवर बॉलिंग करते हुए नजर आने वाले हैं। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए सबसे बेस्ट चॉइस देने वाला हूं दोस्तों, जिसके मदद से आज यहां पे आप ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग के शानदार टीम तैयार कर सकते हो। कौन से ग्राउंड पे ये मुकाबला होगा, यहां का पिच रिपोर्ट क्या रहने वाला है, कौन से टीम के जीतने के ज्यादा चांस रहेंगे, उस टीम से हम लोग ज्यादा से ज्यादा मेन खिलाड़ी को अपने टीम में कवर करने वाले हैं। यानी सारे मेन इंफॉर्मेशन आपको मिल जाएगा इस वीडियो के अंदर इस मैच का। तो अगर आप इस मैच में एक बेहतरीन टीम क्रिएट करना चाहते हैं दोस्तों तो इस वीडियो को बिना स्किप किए शुरू से अंत तक देखना, ताकि इस मैच का सारे इंफॉर्मेशन आपको मिल पाएगा और आप एक बेहतरीन टीम बना पाओगे। लेकिन इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए जुड़े हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को एक लाइक जरूर कर देना, क्योंकि आपका एक लाइक हमें बहुत मोटिवेट करता है। साथ ही साथ बेल आइकन को जरूर प्रेस कर देना गाइस, ताकि आने वाले मैचेस का वीडियो मैं जैसे अपलोड करूंगा आपके पास सीधे नोटिफिकेशन मिलेगा और आने वाले सारे मैचेस का जानकारी आपको मिल पाएगा। देखो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर लो दोस्तों, यहाँ पे ज्वाइन करना बहुत ज्यादा जरूरी है क्योंकि फाइनल अपडेट आपको इस ग्रुप इसी ग्रुप में प्रोवाइड कर दिया जाता है। अब देख सकते हो बीस हजार प्लस यूजर ने ज्वाइन कर लिया है और ये ग्रुप बिल्कुल फ्री ग्रुप है। अगर दोस्तों आप यहाँ पे फाइनल टीम पाना चाहते हो, चाहे ग्रैंड लीग की टीम हो चाहे स्मॉल लीग की टीम हो, तो फाइनल टीम आपको आफ्टर टॉस लाइन अप आने के बाद अपडेट मिल जाएगा इस ग्रुप में। तो I think आपको ज्वाइन कर लेना चाहिए, बिल्कुल फ्री है। इसका लिंक आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। साथ ही साथ इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स पहला कमेंट में भी पिन कर दिया गया है, यानी दो जगह लिंक है, कहीं भी, भी क्लिक करो और इस ग्रुप को इजी आप ज्वाइन कर लो। और उम्मीद करते हैं आपने ज्वाइन कर लिया होगा। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं, शुरुआत करेंगे दोस्तों सबसे पहले मैच वेन्यू से। दोस्तों आपको पता ही होगा इस सीरीज के सारे मैचेस एक ही ग्राउंड पे होंगे और यहां का अगर आप पिच देखोगे दोस्तों तो यहां पे बॉलर्स के लिए काफी बढ़िया पिच है, मैंने आपको पहले ही बताया था।
और यहाँ पे अगर आप देखोगे दोस्तों तो इसका इफेक्ट आपको पहले मैच से देखने को मिला होगा। नौ नौ विकेट यहाँ पे गिरे थे दोस्तों, यहाँ पे ऑल आउट होते हुए कई मैचेस यहाँ पे कई यहाँ पे मैचेस दिखा है जो कि ऑल आउट भी हुआ है टीम, यानी कि बॉलर्स को काफ़ी बढ़िया सपोर्ट मिलता है, लेकिन कुछ यहाँ पे बैट्समैन ऐसे हैं जो दोस्तों काफ़ी बढ़िया हार्ड हिटर बल्लेबाजी कर रहे हैं और यही कारण है कि कुछ बैट्समैन को भी हम लोग कवर करते हुए चलेंगे। एक एवरेज एक अनुमानित यहाँ पे स्कोर देखा जाए दोस्तों तो यहाँ पे आपको डेढ़ सौ प्लस आपको स्कोर देखने को मिल सकता है इस ग्राउंड में। तो चलिए बुल्स इलेवन के टीम के बारे में पहले बात कर लेते हैं, जिसमें से एक मैचेस विन की है। यहाँ पे जब आपको ओपन करते हुए दिखेंगे एस कार्तिक, जो कि टीम के ओपनर बल्लेबाज है। पहले मैच में पंद्रह रन स्कोर किए थे, दूसरे मैच में उन्नीस रन बनाए हैं। देखो टीम का ये गए ओपनर बल्लेबाज है और इंपॉर्टेंट तो रहेगा ही। अगर आप स्मॉल लीग की टीम क्रिएट कर रहे हो या फिर यहाँ पे दोस्तों हेड टू हेड की टीम क्रिएट कर रहे हो, आप इस खिलाड़ी को मिस नहीं कर सकते हो, क्योंकि कभी भी एक बड़े पारी खेल सकते हैं, क्योंकि टीम का टॉप ऑर्डर का बैट्समैन है, बैटिंग ऑर्डर आपके नजर के सामने है। बाकी बात करेंगे दोस्तों यहाँ पे पी सुरेंद्रन के बारे में, तो ये भी टीम का ओपनर बल्लेबाज है। देखो इनको पहले मैच में ट्राई नहीं किया गया था, फिर दूसरे मैच में लाया गया और जिसमें इनका बल्लेबाजी इस प्रकार के जिस प्रकार के ताबड़तोड़ अंदाज में इन्होंने खेला है, 72 रन का पारी खेल दिया है, यानी कि काफी लोग इनको सिलेक्ट करेंगे अपनी टीम में और बिल्कुल आप आप भी इनको ले सकते हो अपनी टीम में। रीजन आपको पता ही होगा, दोनों ही ओपनर ओपन करते हुए दिखेंगे। और ये एक संजो की बात करेंगे दोस्तों, दोनों ही आपको विकेट कीपिंग सेशन में नजर आएंगे। तो यहाँ पे आप थोड़ा समझने वाली बात है कि अगर आप दो विकेट कीपर को लेते हो तो आपको पता ही होगा ऑलराउंडर में जो चार खिलाड़ी है वो ज्यादा इंपॉर्टेंट करते हैं, क्योंकि आपको बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों से आपको पॉइंट दे सकते हैं। लेकिन यहाँ पे कुछ अलग देखने को मिलेगा, जो एक बेहतरीन कॉम्बिनेशन हम लोग बनाएंगे, सबसे हट के टीम बनाने वाले हैं। तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखना, क्योंकि सारी आपको इन्फॉर्मेशन देने वाला हूं। तो स्टार्टिंग के दो खिलाड़ी को आप यहाँ पे नोट करते रहना गाइस। यहाँ पे बात करेंगे नेक्स्ट खिलाड़ी के बारे में, तो चलिए इनके बारे में बात कर लेते हैं जो टीम के ओपनर बल्लेबाज है। पहले मैच में तो ओपन किए थे, जिसमें से ये बंदा अट्ठारह रन का पारी खेला है, बॉलिंग करते हुए दिखे थे, पच्चीस रन खर्च किए, विकेट इनको नहीं मिला। और दूसरे मैच में इनको फिर से यहाँ पे गाइस आजमाया गया बैटिंग प्लस बॉलिंग से, यहाँ पे भी निराशजनक परफॉर्म किए हैं, जिसका कारण है दोस्तों कि इनको हो सकता है लेट इस बार लेट बैटिंग दिया जाए और बॉलिंग इनसे ना भी करवाई जाए, यानी कि एक ओवर दे सकता है। तो इनको लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं, लेकिन दो मैचेस में जिस प्रकार परफॉर्म किए हैं बहुत ज़्यादा चांसेस है कि कैप्टन इनको थोड़ा सा लेट जरूर यहाँ पे भेजेगा। बाकी बात करेंगे मोहम्मद के बारे में दोस्तों, एम एस सफेदन के बारे में, जो कि बहुत ही सुपर खिलाड़ी है दोस्तों। ये भी टीम के थर्ड डाउन का खिलाड़ी है। पहले मैच में तीन रन स्कोर किए थे, एक विकेट निकाले। पूरे ओवर की गेंदबाजी में तेईस रन खर्च करते हुए दोस्तों इन्होंने एक विकेट छटकाए थे। दूसरे मैच में आठ रन स्कोर किए थे। यहां पर अगर आप देखोगे तो इक्कीस रन खर्च किए, विकेट इसमें नहीं मिला, आठ रन बनाए थे। याद रखना टीम के थर्ड डाउन का खिलाड़ी है, प्लस आपको पूरे दो ओवर गेंदबाजी करते हुए दिख जाएंगे। मेरे हिसाब से ये खिलाड़ी आपके टीम में अच्छा खासा प्रदर्शन कर सकते हैं, ले सकते हो। बाकी जय पांडे के बारे में बात करेंगे, टीम का फर्स्ट रन का खिलाड़ी है। पहले मैच में बाईस रन बनाए थे, दूसरे मैच में आठ रन का पारी खेला है। टीम का ये भी टॉप ऑर्डर का बैट्समैन है, ये कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं आज आपके लिए। बाकी गौतम श्रीनिवास के बारे में बात कर लेते हैं, जो कि टीम के सेकंड राउंड का खिलाड़ी है। पहले मैच में तो फ्लॉप थे, दूसरे मैच में सत्रह रन का पारी खेलते हुए दिखे हैं। टीम के ये भी सेकंड राउंड का खिलाड़ी है, अगर लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं, लेकिन पहले मैच में ये बंदा फ्लॉप था, दूसरे मैच में सत्रह रन का पारी खेलते हुए दिखे। अगर वहीं अगर बात करेंगे दोस्तों नेक्स्ट खिलाड़ी के बारे में, तो इनका बैटिंग ऑर्डर तो काफी नीचे है, लेकिन बॉलर ये एज ए बॉलर ही आपको अपने टीम में लेने हैं। अगर बल्लेबाजी से कुछ स्कोर करते हैं तो ये हमारे लिए प्लस पॉइंट रहेगा।
पहले मैच में अट्ठारह रन बना के दो विकेट चटकाए थे, दूसरे मैच में यहाँ पे दो विकेट निकालते हुए आ रहे हैं। टीम के मेन बॉलर है, पूरे दो ओवर कंप्लीट आपको बॉलिंग करते हुए दिखने वाले हैं इनके तरफ से। बाकी बात करेंगे भूपेंद्र चौहान के बारे में दोस्तों, तो ये चार नंबर पे बल्लेबाजी करते हुए दो रन स्कोर किए, फिर अट्ठारह रन बनाए थे, यहाँ पे विकेट नहीं मिला था, देख सकते हो। तो स्टेट्स आपके सामने है, इनको लेना चाहते ले सकते हैं, मेरे हिसाब से तो जीएल में अच्छा पिक रहेंगे। सत्या कुमार पहले मैच में दो विकेट, दूसरे मैच में ये बंदा इनको विकेट नहीं मिला, लेकिन ये भी कंप्लीट दो ओवर बॉलिंग करते हुए दिखेंगे। इनके बारे में बात करेंगे तो इनको भी एक विकेट मिला है। और वहीं अगर बात करेंगे दोस्तों नेक्स्ट खिलाड़ी के बारे में, तो छह नंबर पर बल्लेबाजी करते हुए चौदह रन बना के एक विकेट चटकाए, दूसरे मैच में चार विकेट इन्होंने अपने नाम किए थे। ये कंप्लीट आपको पूरे दो ओवर गेंदबाजी करते हुए दिख जाएंगे। और जिस प्रकार का विकेट लास्ट मैच में इनको मिला है, चार विकेट अपने नाम किए थे, ये खिलाड़ी आपके लिए मोस्ट एंड हाई इंपॉर्टेंट विकल्प रहने वाले हैं, तो ये इंपॉर्टेंट है। बाकी कार्तिक के बारे में बात करेंगे तो पांच नंबर पर बल्लेबाजी करते हुए सोलह रन बना के दो विकेट चटकाए हैं और लास्ट मैच में भी इनको एक विकेट मिला, ये भी कहीं ना कहीं काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट रहता है क्योंकि पूरे दो ओवर गेंदबाजी करते हुए दिख जाएंगे। तो मैंने आपको जिस प्रकार स्टार्टिंग में ही बताया था कि बुल्स की टीम काफी स्ट्रांग टीम है और इस टीम से हम लोग ज्यादा से ज्यादा खिलाड़ी को अपने टीम में ट्राई कर सकते हैं। और यहाँ पे इंपॉर्टेंट खिलाड़ियों का संख्या भी आप देख सकते हो काफी ज्यादा यहाँ पे गाइस मैंने आपको बताया है, जो कि यहाँ पे छह से कम से कम पांच से छह खिलाड़ी को तो आप ट्राई कर सकते हो इस टीम से, जो आपके लिए एक बेहतरीन कॉम्बिनेशन बना सकता है। बाकी सेकंड टीम के बारे में बात कर लेते हैं, टाइगर्स इलेवन के टीम के बारे में। तो दोस्तों आपको पता ही होगा पहले मैच में यहाँ पे विन किए, बाकी के दो मैचेस लॉस किए। यहाँ पे जो आपको ओपन करते हुए दिखेंगे रघुपति आर रघुपति, जो कि टीम के ओपनर बल्लेबाज है, काफी बढ़िया परफॉर्म किए हैं, अठहत्तर रन पहले मैच में, दूसरे मैच में फ्लॉप और लास्ट मैच में हालांकि फ्लॉप रहे थे, लेकिन टीम के टॉप ऑर्डर का बैट्समैन है, इस वजह से हम लोग ट्राई करेंगे। इनके साथ आपको यहाँ पे नयन जो कि ये भी ओपनिंग करते हुए दिखेंगे, पहले मैच में छत्तीस रन, दूसरे मैच में नौ रन, फिर यहाँ पे चार रन का पारी खेला है। तो ये दो खिलाड़ी आपके टीम में होने आज काफी ज्यादा जरूरी रहेगा, इन दोनों को आप मिस नहीं कर सकते हो। बाकी बात करेंगे अरविंद राज के बारे में, टीम का फर्स्ट रन का खिलाड़ी है, पहले मैच में सात रन, दूसरे मैच में फ्लॉप और लास्ट मैच में इन्होंने दस रन का पारी खेलते हुए दिखे हैं। ये भी टीम का फर्स्ट रन का खिलाड़ी है, तो ये तीन खिलाड़ी आपके टीम में होने जरूरी है। बाकी पी प्रभु की बात करेंगे तो टीम के फोर्थ रन का खिलाड़ी है, सोलह रन, फिर आठ रन, फिर यहाँ पे एक रन का पारी खेलते हुए दिखे हैं। ये चॉइस आपके पास रहेगा, ये मिडिल ऑर्डर का बैट्समैन है, मेरे हिसाब से जीएल के लिए अच्छा पिक रहने वाला है। बाकी स्मॉल लीग से इनको ड्रॉप करते हुए चलो। अब बाकी जसवंत के बारे में बात कर लेते हैं, छह नंबर पे बल्लेबाजी करते हुए इन्होंने दोस्तों छह रन बना के दो विकेट निकाले, फिर आठ रन बना के एक विकेट, फिर उन्नीस रन बना के एक विकेट चटकाया है। यह खिलाड़ी आपके लिए मोस्ट एंड हाई इंपॉर्टेंट विकल्प रहने वाले हैं, इस खिलाड़ी को आप मिस नहीं कर सकते हो, जो बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों से आपको पॉइंट्स देने वाले हैं। बाकी बात करेंगे एंटन के बारे में, एंटन एंटनी के बारे में दोस्तों ये भी टीम के थर्ड डाउन का खिलाड़ी है, पहले मैच में पांच रन स्कोर किए थे, फिर उन्नीस रन, फिर यहाँ पे तीन रन बनाए थे, इसमें इसको विकेट नहीं मिला है। परास के बारे में बात करेंगे, टीम के सेकेंड डाउन का खिलाड़ी है, जो बैटिंग और बॉलिंग दोनों से फ्लॉप रहे हैं, फिर बारह रन बनाए थे, फिर अस्सी रन बना के दो विकेट इन्होंने निकाले हैं। और दोस्तों कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए तो मुझे ये खिलाड़ी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट लग रहा है, जिस हिसाब का ये बल्लेबाजी कर सकते हैं, प्लस आपको पूरे दो ओवर गेंदबाजी करते हुए दिखेंगे, टीम का टॉप ऑर्डर का बैट्समैन है, बैटिंग ऑर्डर यहाँ पे आप ध्यान से देख सकते हो, इस खिलाड़ी को आप मिस नहीं कर सकते हो, बहुत ही सुपर बल्लेबाज है।
अब बाकी बात करेंगे मैडन कुमार के बारे में दोस्तों, इनका स्टेट्स आपके सामने अभी तक तीन मैचेस से बॉलिंग करा है और तीनों मैचेस में ये बंदा फ्लॉप रहा है, इनको विकेट नहीं मिला है। और इनके बारे में बात करेंगे तो ये कंटिन्यू एक एक विकेट चटकाएं, ये आपको बॉलिंग सेक्शन में नजर आएंगे, बढ़िया बॉलर करते हुए दिखेंगे दोस्तों, तो ले सकते हो। बाकी यहाँ पे जूलियन जैकब के बारे में बात करेंगे तो पांच नंबर पर बल्लेबाजी करते हुए पहले मैच में आठ रन बना के एक विकेट निकाले, फिर बारह रन बनाए थे, इसमें विकेट इनको नहीं मिला है। शिवा कुमार जो कि चार विकेट पहले मैच में, दूसरे मैच में तीन रन बनाए थे, विकेट नहीं मिला है और लास्ट मैच में इनको इनको विकेट हालांकि नहीं मिला है दोस्तों। और लास्ट जो खिलाड़ी दोस्तों ये आपको फर्स्ट रन पे खेलते हुए ग्यारह रन लास्ट मैच में उन्होंने बनाते हुए दिखा है। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे टाइगर्स इलेवन और बुल्स इलेवन के जितने भी खिलाड़ी ने अभी तक स्कोर किया है, सारे डिटेल्स मैंने आपको वीडियो में स्टेप बाय स्टेप कवर किया है। उम्मीद करते हैं इस वीडियो से आपको इस मैच का काफ़ी कुछ जानकारी मिला होगा। तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर देना ताकि आने वाले मैचेस का वीडियो मैं जैसे अपलोड करूंगा आपके पास सीधे नोटिफिकेशन मिलेगा और आने वाले मैचेस का मैं आपको इसी प्रकार जानकारी दे पाऊंगा। तो चलिए हम लोग इसके बेसिस पे एक बेहतरीन टीम तैयार किया है, तो चलिए उस टीम की ओर आगे बढ़ते हैं दोस्तों। तो चलिए शुरुआत करते हुए चलेंगे सबसे पहले विकेट कीपर से। जैसे कि मैंने आपको स्टेट्स सारे खिलाड़ी का बता रखा है, उम्मीद करते हैं आपने वीडियो को शुरू से देखा है, अभी आपको अच्छे खासे यहाँ पे समझ में आएगा। यहाँ पे दोस्तों ये दो खिलाड़ी एस कार्तिक और यहाँ पे पी सुरेंद्रन, आपको मैंने पहले बताया था कि आपको विकेट कीपरिंग सेक्शन में नजर आएगा और बीयूएल के टीम की तरफ से दोनों ही ओपन करते हुए दिखे हैं। देखो ये पहले मैच में खेलते हुए नजर नहीं आए थे, लेकिन दूसरे मैच में खेले जिस प्रकार का इन्होंने पारी खेलते हुए दिखाया है, बड़े पारी खेला था और यही कारण कि सिलेक्शन का बहुत ज्यादा हाई है। बाकी देखोगे दोस्तों एस कार्तिक तो ये भी टीम के ओपनर बल्लेबाज है, ये दो खिलाड़ी को आप मिस नहीं कर सकते हो, हाई इंपॉर्टेंट खिलाड़ी रहेंगे। बाकी बैटिंग सेक्शन के बारे में बात कर लेते हैं तो दोस्तों देखो यहाँ पे तीन बैट्समैन जो आपके लिए मोस्ट एंड हाई इंपॉर्टेंट है। आर रघुपति टीम के टॉप ऑर्डर का बैट्समैन है, हाई इंपॉर्टेंट खिलाड़ी रहेंगे। बीयूएल के टीम की तरफ से ये इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं और टाइगर्स की टीम की तरफ से देखोगे तो मैंने भी इनका स्टेट्स हाई इंपॉर्टेंट बता रखा है, तो इन तीनों को मिस नहीं करेंगे हम लोग अपने टीम में। अगर आपने वीडियो को शुरू से देखा है तो सारे नॉलेज आपके पास होगा, क्योंकि अभी सिर्फ उसी खिलाड़ी को अपने टीम में ले रहे हैं जिनको मैंने स्टेट्स बताते वक्त हाई इंपॉर्टेंट मैंने बताया है। बाकी ऑलराउंडर के बारे में बात कर लेते हैं तो दोस्तों तीन ऑलराउंडर खिलाड़ी आपके टीम में होने जरूरी हैं, जिसमें से टाइगर्स की टीम के बारे में अगर बात करेंगे दोस्तों तो ये ये गाइस आपको बैटिंग बॉलिंग दोनों से पॉइंट देने वाले हैं, इनको मैंने हाई इंपॉर्टेंट बताया है। टाइगर्स के टीम की तरफ से ये इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे अगर बात करेंगे एस असबात के बारे में तो ये भी बहुत ही सुपर खिलाड़ी है। तो दोस्तों यहाँ पे तीन खिलाड़ी को हम लोग जरूर ट्राई करेंगे। देखो यहाँ पे मैंने आपको बताया था कि एक बेहतरीन कॉम्बिनेशन इस वजह से बनने वाला है कि अगर आप ध्यान दोगे तो दोस्तों हम लोग जितने भी मैचेस कवर करते हैं, अगर आप देखोगे दोस्तों तो ऑलराउंडर सेक्शन से चार खिलाड़ी इंपॉर्टेंट रहते हैं। अधिकतर मैचेस ऐसे जा रहे हैं हम हम, हम लोग का गाइज, तो आपको पता ही होगा कि चार ऑलराउंडर खिलाड़ी इंपॉर्टेंट रहते हैं। लेकिन यहाँ पे एक अच्छी बात है कि तीन ऑलराउंडर खिलाड़ी जो आपके लिए हाई इंपॉर्टेंट है, बाकी का चॉइस भी कुछ खास नहीं है। यही कारण है कि दोस्तों मैं विकेट कीपर में इन दोनों के साथ जाना चाहूंगा और एक बेहतरीन कॉम्बिनेशन पेश कर रहा हूं आपके सामने। बाकी अगर आप चाहो दोस्तों तो एक को ड्रॉप करके यहाँ पे एक अधिक अतिरिक्त बॉलर को ले सकते हो, ये भी एक बेहतरीन कॉम्बिनेशन बनेगा। इस किसको लेना चाहते हैं मैं आपको आगे बताऊंगा। एस कुमार एस जो कि पूरे दो ओवर गेंदबाजी करते हुए दिखेंगे बीयूएल के टीम की तरफ से, ये दोनों बहुत ही सुपर बॉलर है और अभी तक चार चार विकेट एक एक मैचेस में निकालें दोस्तों, तीन तीनों को तो आप यहाँ पे ड्रॉप नहीं कर सकते हो। बाकी अगर किसी को लेना चाहते हैं तो मैंने इनके बारे में बताया, स्टेट्स बताते वक्त साफ साफ मैंने बताया था कि तीन मैचेस इस बंदे ने खेला है और तीनों मैचेस में एक एक विकेट इन्होंने निकाले हैं, तो ये तो आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे, लेकिन मैं इनको ड्रॉप कर रहा हूं सिर्फ और सिर्फ विकेट कीपर में इनको लेने के लिए। बाकी चॉइस आपके पास रहेगा, आपके पास गाइस यहाँ आपने स्टेट्स देखा है, थोड़ा बहुत आप भी दिमाग लगाओ क्योंकि स्टेट्स और यहाँ पे टीम मैंने आपके लिए एक परफेक्ट बना के तैयार किया है। जे जोकेप याद रखना जीएल में कभी भी गेम चेंजर प्लेयर साबित हो सकता है, तो इनको आप मिस नहीं कर सकते हो जीएल के लिए। फिलहाल अगर मेरे हिसाब से टीम प्रीव्यू देखा जाए तो कुछ इस प्रकार का है, जिसमें से कैप्टनसी की बात करेंगे दोस्तों तो इनको ट्राई करने वाले हैं और वाइस कैप्टनसी के लिए फिलहाल इनको अपने टीम में ले रहे हैं। बाकी दोस्तों अगर आप चाहो तो इनको भी ट्राई कर सकते हो, ये भी आपको बैटिंग और बॉलिंग दोनों से पॉइंट दे सकते हैं। तो ये ऑलमोस्ट मेरा सेफ टीम है, इसमें अगर किसी प्रकार के अगर चेंजेस आएंगे तो मैं आपको फाइनल टीम हमारे टेलीग्राम ग्रुप में प्रोवाइड कर दूंगा। टेलीग्राम ग्रुप को बिल्कुल भी मिस मत करना, इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया गया है दोस्तों। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जय हिंद।